नमस्कार, आज मैं आपको बताने वाला हूं how to recover. जी हां, रिकवर। क्या रिकवर करना चाह रहे हैं? ऑडियो को। किसी किसी व्यक्ति की call recordings, audio recordings, songs ऐसे अगर आपके डिलीट हो गए और आप अपने डिलीट हुए से मतलब सॉन्ग्स और ऑडियोज, कॉल रिकॉर्डिंग्स अगर आप इन्हें एज अ रिकवर करना चाहते हैं, वापस लाना चाहते हैं, आप ये जानना चाहते हैं कि क्या मेथड है यार, क्या तरीका है जिनके जरिए हम ये सब कुछ कर सकते हैं, तो यार ये वीडियो को आप कंप्लीटली जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो के जरिए मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इस प्रॉब्लम का इस समाधान कैसे निकालेंगे। तो यार ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस, नॉलेजेबल वीडियोस, ज्ञानवर्धक वीडियोस पर डे लाते रहते हैं जो आपके बहुत ज्यादा काम आती है। तो आप हमारे चैनल की इन वीडियोस को जरूर देखें और इस वीडियो के अंदर भी मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस प्रकार अपनी जो ये समस्या है, ऑडियो रिकॉर्डिंग्स की समस्या है, इस समस्या का समाधान कैसे निकालेंगे। तो चलिए आज का इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन अगर आपकी फोटोज रिकवरी से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो पिछले वाले वीडियोस हमने बता रखे हैं, उन वीडियोस को देख सकते हैं और आने वाले इन फ्यूचर में भी वीडियोस लाऊंगा तो उन वीडियोस को देखकर भी आप अपनी इस समस्या का समाधान निकाल पाएंगे। तो आज की ये वीडियो को शुरू कर लेते हैं, लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं कराए ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो आइए देखते हैं आज की यह वीडियो।
दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि डिलीट हुई ऑडियो फाइल्स को कैसे रिकवर करेंगे। अगर आपकी ऑडियोज डिलीट हो गई है और आप अपने डिलीट हुई ऑडियोज को वापस लाना चाहते हैं या डिलीट हुई ऑडियोज को एज अ रिकवर करना चाहते हैं तो यार आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि डिलीट हुई ऑडियो फाइल्स को कैसे रिकवर किया जाता है, कैसे वापस लाया जाता है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं, लेकिन इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास जरूर पहुंचाएं, क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस, नॉलेजेबल वीडियोस, ज्ञानवर्धक वीडियोस आपको हमारे चैनल के जरिए मिलती रहती है और हम हमारे चैनल पर ऐसी ही informative videos, knowledgeable videos per day लाते रहते हैं, जिनके माध्यम से आप अपनी डिलीट हुई ऑडियो फाइल्स को एज अ रिकवर कर पाएंगे और रिकवर करना आप सीख जाएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं, लेकिन वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, इसके लिए आपको फाइल्स का यूज में लेना है। फाइल्स यानी गूगल फाइल्स। अगर आप गूगल फाइल मैनेजर का एज ए यूज में लेना चाहते हैं, गूगल फाइल मैनेजर को आप यूज में लेते हैं तो आपको सबसे पहले गूगल फाइल, फाइल मैनेजर पर क्लिक करना है।
गूगल फाइल मैनेजर पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यहाँ से आपके सामने एक सेक्शन आता है ऑडियो का। इस ऑडियो सेक्शन पर आपको क्लिक करना है। ऑडियो सेक्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने यहाँ पर काफ़ी ऑडियोज आ जाएगी, आप देख सकते हैं। अगर आपकी ऑडियोज डिलीट हो गई तो आपको बैक निकलना है और ये यहाँ पर एक ये देखिए थ्री डॉट्स आता है, इस थ्री डॉट्स पर आपको क्लिक करना है और थ्री डॉट्स के अंदर आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन आता है बीन का। देखिए बीन, इसे रिसाइकल बीन, रिकवरी बीन या बीन ही कहा जाता है। ये बीन का ऑप्शन आता है, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर क्या बताया है कि लास्ट थर्टी डेज के अंदर डिलीट हुई ये ये हमारे ऑडियो फाइल्स है जो लास्ट थर्टी डेज में डिलीट हो गई थी, वो हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। दोस्तों अगर आपकी भूतपूर्व में किसी भी तरह की अगर फाइल्स है डिलीट हुई है, चाहे इंटर एसडी कार्ड से हुई है तो वो इस जगह पर आएगी, इंटरनल स्टोरेज से हुई तो वो इस जगह पर आएगी। अगर कोई फाइल्स डॉक्यूमेंट्स आपके डिलीट हुए हैं तो वो यहाँ पर आपके शो हो जाएंगे। फिर आपको उन डॉक्यूमेंट्स को ऐसे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपके सामने एक ऑप्शन इधर आएगा, एक ऑप्शन इधर आएगा। जो ये वाला ऑप्शन है, यहां से आप अपने डॉक्यूमेंट को रिस्टोर करेंगे, इस वाले डॉक्यूमेंट से आप अपने डॉक्यूमेंट को डिलीट करेंगे। अगर आपको परमानेंटली डिलीट करना है तो भाई मुझे तो परमानेंटली डिलीट नहीं करना है, ये गलती से मेरा डिलीट हो गया था, मैं इसे रिकवर करना चाहता हूँ। सिंपली रिस्टोर बटन पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ हमसे ऑप्शन आ रहा है कि रिस्टोर वन फाइल, क्या आप इस एक फाइल को रिस्टोर करना चाहते हैं? हम इस रिस्टोर बटन पर क्लिक करेंगे, हमारी फाइल यहाँ से रिस्टोर हो जाएगी। इस प्रकार से अगर आपकी किसी भी तरह की ऑडियो फाइल्स डिलीट हो गई है तो आप अपने डिलीट हुई ऑडियो फाइल्स को रिस्टोर एंड रिकवर कर पाएंगे। दोस्तों ये मेथड, ये तरीका काफ़ी सिंपल सिटी तरीका है, काफ़ी बढ़िया तरीका है। इस म-, इसको यूज़ करते हुए आप अपने डिलीट हुए डॉक्यूमेंट्स को, फाइल्स को एज ए रिकवर कर पाएंगे और रिकवर करना सीख जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपकी भी किसी तरह की ऑडियो फाइल्स डिलीट हो गई है और आप अपने डिलीटेड ऑडियो फाइल्स को रिकवर करना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं तो यार आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें और इस वीडियो के माध्यम से आप अपने डिलीट हुई ऑडियो फाइल्स को रिकवर करना सीख जाएंगे। तो ये वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का प्रेम पूर्वक दिल से हार्दिक धन्यवाद। Thank you watching in this video. लेकिन यार वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस, नॉलेजेबल वीडियोस, ज्ञानवर्धक वीडियोस इस चैनल के माध्यम से आपके लिए लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का प्रेम पूर्वक दिल से हार्दिक धन्यवाद। Thank you watching in this video.